So welcome back Kritika for the last video on this chapter. देखो we have discussed about the simple past tense and the past continuous tense. उसके बाद एक्सरसाइजेज है, I can find see your book कि तुमने तुम्हारे बुक में ये फिल्ड अप नहीं है, तो मुझे लगता है कि अभी तक तुम लोग स्कूल में नहीं किए हो, तो ज़रूर इसको फिलअप करके मुझे इमीडिएटली, अगर नहीं हुआ है स्कूल में तो कल शाम तक मुझे ये फ़ोटो उठा के भेज देना। ओके, अब देखो आते हैं पास्ट परफेक्ट टेंस में। I have already discussed कि पास्ट परफेक्ट टेंस का फॉर्म क्या होता है, एक बार क्विक रिकैप दे देता हूं। देखो पास्ट परफेक्ट टेंस में क्या होता है, वर्ब एक हैड होता है और हैड के साथ वर्ब थर्ड फॉर्म में होता है, मतलब gone, had gone, had seen, had eaten, had played, इस तरह से होता है। नेगेटिव करना होता है तो क्या करते हैं, हैड के साथ नॉट लगा देते हैं, I had not seen, I had not gone etcetera. Question करना होता है तो क्या होता है, हैड को सब्जेक्ट के पहले लेकर आ जाते हैं, तो पहले हैड आता है, उसके बाद सब्जेक्ट आता है, हैड I, उसके बाद वर्ब आता है, had I eaten my lunch. और नेगेटिव क्वेश्चन करना है तो हैड के साथ नॉट लगा देते हैं, hadn't I eaten my lunch. ठीक है, तो you can refer to the first video on this chapter, you will find everything is there. ये पार्ट को मैं already I have discuss, so I am not going through it in detail. तो now I am going to discuss कि रियल लाइफ सिचुएशन में, in real life situations past perfect tense का प्रयोग कब होता है, when we use the past perfect tense in real life. देखो past perfect tense is generally used to denote an action finished prior to another action in the past, and hence it is generally used along with past simple past. अर्थात देखो, अगर हम प्रेजेंट परफेक्ट की बात करें, प्रेजेंट परफेक्ट मैंने पिछले क्लास में कहा था कि कब हो, यूज होता है। प्रेजेंट परफेक्ट यूज होता है उन कामों के लिए जो काम प्रेजेंट का प्रेजेंट मूवमेंट में अभी अभी खत्म हुआ है। मतलब अगर हम कहें मैंने अभी लेटर लिखना खत्म किया, अर्थात I have just finished writing the letter, I have just come home, मैं अभी घर आया हूं, मतलब मेरा घर आने का काम अभी अभी खत्म हुआ। तो इससे तुम अगर पास्ट परफेक्ट में चला जाओ तो पास्ट परफेक्ट कब यूज होता है, जब मैं कुछ ऐसा कह-, कहना चाहता हूं कि कोई भी काम जो पास्ट का एक डेफिनिट पॉइंट के पहले आके खत्म हुआ। मान लो I am talking about yesterday six P M और मैं कहता हूं कल छह पी एम तक मैं घर आ चुका था, अर्थात मेरा घर आने का काम यस्टरडे सिक्स पी एम के अंदर खत्म हो गया था।
तो पास्ट का definite point of time is yesterday six, और मेरा घर आने का काम उसके पहले खत्म हो गया था। So what I will say, I had reached home by six P M yesterday. देखो, अगर मैं कहना चाहता हूं कि टीचर क्लास में आने का, you know, teacher class में आने का पहले बच्चों का काम खत्म हो गया था, तो पास्ट का टाइम क्या है? टीचर का क्लास में आना, उसके पहले बच्चे ने होमवर्क उसके पहले खत्म कर चुका था। तो क्या करेंगे? The children had finished their work before the teacher came. अब देखो, ये यहां पर, यहां से हम एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट पे आते हैं जो बहुत ज्यादा ध्यान में रखना चाहिए। এই একটু আস্তে কথা বলো, নাহলে দরজাটা বন্ধ করো। एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो यहां पर हमें ध्यान में रखना है। Please pay attention, please pay attention. देखो मैं यहां पे लिख के दे रहा हूं। मान लो मैं हिंदी में एक सेंटेंस लिखता हूं, सपोज हिंदी में एक सेंटेंस है कि डॉक्टर आने का पहले ही मरीज मर गया था। तो देखो पास्ट में दो काम हुआ, क्या क्या? एक डॉक्टर आया था और एक मरीज मरा था। अब ये दोनों काम में कौन सा काम पहले हुआ, कौन सा काम बाद में हुआ? डॉक्टर बाद में आया, मरीज पहले मरा। तो जब कोई सेंटेंस में दो क्रियावाचक शब्द होता है, मतलब दो काम होता है और ये दोनों ही काम पास्ट में होता है और हमें समझाना होता है कि ये दोनों काम में एक काम थोड़ा पहले हुआ और एक काम थोड़ा बाद में हुआ, तो हम क्या करेंगे? जो काम ज्यादा पहले हुआ उसके लिए हम लोग पास्ट परफेक्ट यूज करेंगे और जो काम पास्ट टेंस में बाद में हुआ उसके लिए हम लोग सिंपल पास्ट यूज करेंगे। तो what I will write, देखो डॉक्टर आने का पहले ही मरीज मर चुका था, मरीज का मरना पहले हुआ। So what I will write, the patient, the patient had died. देखो past perfect, the patient had died before the doctor came, before the doctor came. तो देखो डॉक्टर केम, ये हो गया सिंपल पास्ट टेंस। ये काम पास्ट टेंस में बाद में हुआ इसीलिए सिंपल पास्ट, ये काम पास्ट टेंस में पहले हुआ इसीलिए पास्ट परफेक्ट। अंडरस्टूड? तो पास्ट परफेक्ट का प्रयोग तब भी होता है जब हम कहना चाहते हैं कि अतीत का कोई घटना घटने का पहले एक और घटना उस घटना के पहले आके खत्म हो गया था। Am I clear? Fantastic. Now we come to another use of past perfect tense. अच्छा देखो, जब हम ऐसी कोई बात, काम के बारे में बात करते हैं जो काम पास्ट में खत्म हो चुका है लेकिन उसका इफेक्ट जो है, उसका जो प्रभाव है या, या उस घटना की जो इंपॉर्टेंस है वो तब तक जारी है जब तक हम बातें कर रहे हैं। जैसे देखो, he has hurt his leg या he has broken his leg in an accident, तो he had broken his leg in an accident, तो वो अपना लेग तोड़ चुका था, ये पहले की बात है, लेकिन अब भी वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, तभी हम उसके बारे में डिस्कस करें। तो ये छोटे मोटे डिफरेंसेस है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं। तो ये हो गया पास्ट परफेक्ट टेंस। यहाँ पर कुछ एक्सरसाइजेज है, once again if you haven't done it do it. तो लास्ट हम लोग आते हैं past perfect continu-, uh, past perfect continuous में। So last tense we come is past perfect continuous. कब यूज होता है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस? देखो, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस यूज होता है उन कामों के लिए जो काम पास्ट का कोई एक डेफिनेट टाइम के पहले शुरू हुआ और उस डेफिनेट टाइम के बाद भी वो चलता रहा। Are you getting confused? देखो कंफ्यूजन की कोई बात नहीं है। मान लो मैं पास्ट में बात कर रहा हूं, if I say, if I write a sentence, he had been living in Delhi, he had been living in Delhi for 6 years. मतलब पास्ट में उसके द्वारा ये काम काफी लंबे समय तक किया गया था। देखो, Aman and Piya, Aman and Priya had been going to school for 4 years, मतलब पास्ट में 4 साल तक इनके द्वारा ये काम चला। ऐसा जो काम है इसको हम लोग पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में यूज करते हैं। Now please go through the book carefully, go through the video carefully. Exercise मैं देख पा रहा हूं तुम्हारे बुक में तुमने किया नहीं है, अगर नहीं किया किए हो इसको करके मुझे फ्राइडे इवनिंग तक फोटो उठा के इसको हमें दो, because you are not giving your homework for a long time Kritika. Okay, and then maybe इस वीकेंड में मैं जो ये चैप्टर 2 और चैप्टर 3 के ऊपर मैं कुछ एक्स्ट्रा वर्क टेंस जो, जो सिंपल प्रेजेंट, ये जो प्रेजेंट और पास्ट टेंस हमने डिस्कस किया उसके ऊपर हम कुछ एक्स्ट्रा एक्सरसाइज हम तुमको संडे को दे देंगे। ओके, अच्छा, गो थ्रू it. जहां पे भी तुम्हें लगेगा कि there is some difficulty, WhatsApp में मुझे एक मैसेज किया करो। अगर वॉइस मैसेज में वो डिफ़िकल्टी सॉल्व हो सके तो मैं वॉइस मैसेज करके वो सॉल्व कर दूंगा। ज़रूरत पड़े तो गूगल मीट में एक मीटिंग करके उसमें हम एक्सप्लेन कर देंगे। लेकिन इसके बाद कहाँ पे समझ में नहीं आ रहा या नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है, ये तुमको मुझे बोलना है। समझ में नहीं आ रहा है तो चुपचाप बैठे मत रहो, कृपया मुझे बताओ, मुझे tell me what is the problem, so I will again explain it to you. Okay, thank you so much.